नहीं नहीं, आप ग्राउंड रिपोर्टिंग करिए ना, काफी क्या बदल गया वो बताइएगा ना। अभी भी छात्रों की संख्या पूरी नहीं आ रही स्कूल में। सभी छात्र अगर आ जाएं तो बहुत जगह बैठने की व्यवस्था नहीं है, कक्ष नहीं है, वर्ग कक्ष नहीं है, बेंच डेस्क नहीं है, पीने की पानी नहीं है, शौचालय नहीं है। आप जाकर के तो देख लीजिए, आज भी बिहार के अंदर बड़े पैमाने पर प्राइमरी विद्यालय दूसरे विद्यालय के साथ टैग करके चल रहे हैं। बहुत जगह विद्यालय एक दूसरे के साथ टैग करके चल रहे हैं। बहुत विद्यालय में चार चार कक्ष के बच्चे एक कक्ष में बढ़कर पढ़ रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं citypostlive, आपके साथ मैं हूं श्वेता चौबे। kk pathak एक बार फिर से shikshavibhaag का कमान संभाल लिया है। इससे क्या चीजें सुधार होगा और कितना शिक्षा में सुधार आएगा, shikshavibhaag में क्या-क्या सुधार आएगा, इसको लेकर बिहार के पूर्व मंत्री jiveshmishra का प्रतिक्रिया सामने आया, जिसमें उन्होंने साफ शब्दों में kk pathak पर और nitishkumar पर अपने शब्दों में निशाना साधते नजर आए, अपने घेरे में लेते नजर आए और साफ तौर पर उन्होंने कह दिया कि kk pathak अभी तक जो भी करते आए हैं वो बस एक दिखावा है। और तो और उन्होंने यह भी कह दिया कि अभी तक क्या चीज हुआ है, ना तो स्कूल में बच्चों की उपस्थिति है और ना ही स्कूल में मूलभूत सुविधाओं का कोई भी लाभ बच्चों को मिल रहा है। और क्या कुछ कहते नजर आ रहे हैं और किस तरीके से अपने घेरे में लेते नजर आ रहे हैं jiveshmishra, पहले आप वो सुने।
देखिए, कुछ भी नहीं बदला है। शिक्षकों की बहाली जरूर हुई है बड़े पैमाने पर विद्यालय में, जो हम लोग पहले से कर रहे थे। पांचवें चरण के चुनाव को, पांचवें चरण के नियोजन के बाद इन्होंने जो बाकी नियोजन करना था उसको बीपीएससी के माध्यम से कर कर टीचरों की बहाली जरूर इन्होंने की। जो एनडीए के समय का वैकेंसी था उसको पूरा करने का काम इन्होंने आनन फानन में किया। और आप सभी को मालूम है कि उसमें कितने प्रकार की गड़बड़ी खड़ी हुई है, कितने प्रकार का उसमें प्रॉब्लम हुआ है। आज सवाल उस पर भी खड़े हो रहे हैं। अभी सबसे महत्वपूर्ण है स्कूल में छात्रों के बैठने की व्यवस्था, स्कूल भवन का होना, बेसिक सुविधा, बुनियादी सुविधा का स्कूल में होना। आप जाकर ग्राउंड रिपोर्टिंग कर लीजिए। मैं मान रहा हूं कि kk pathak कुछ सकारात्मक कदम उसमें उठा रहे हैं, कुछ विवाद में भी रह रहे हैं, कुछ सकारात्मक कदम भी उठा रहे हैं, इसको नकारा नहीं जा सकता है। लेकिन इस सब के बावजूद जो अभी मूलभूत आवश्यकता है विद्यालय का, उसमें बिहार का इंफ्रास्ट्रक्चर फिसड्डी है, इसको नकारा नहीं जा सकता है।
नहीं, जिस तरीके से कार्य किए जा रहे हैं kk pathak के द्वारा, लगातार सरकार के लोग हैं वो तारीफ भी कर रहे हैं कि बिहार के जो एजुकेशन सिस्टम है वो काफी बदल गया।
नहीं नहीं, आप ग्राउंड रिपोर्टिंग करिए ना, काफी क्या बदल गया वो बताइएगा ना। अभी भी छात्रों की संख्या पूरी नहीं आ रही स्कूल में। सभी छात्र अगर आ जाएं तो बहुत जगह बैठने की व्यवस्था नहीं है, कक्ष नहीं है, वर्ग कक्ष नहीं है, बेंच डेस्क नहीं है, पीने की पानी नहीं है, शौचालय नहीं है। आप जाकर के तो देख लीजिए, आज भी बिहार के अंदर बड़े पैमाने पर प्राइमरी विद्यालय दूसरे विद्यालय के साथ टैग करके चल रहे हैं। बहुत जगह विद्यालय एक दूसरे के साथ टैग करके चल रहे हैं। बहुत विद्यालय में चार चार कक्ष के बच्चे एक कक्ष में बढ़कर पढ़ रहे हैं। थोड़ा जब ग्राउंड रिपोर्टिंग करिएगा तो ये सारी बदल, ये सारे जो बदलाव हैं उसकी भी ग्राउंड रिपोर्टिंग सामने आ जाएगी।
एक आखिरी सवाल रहेगा, जिस तरीके से शिक्षा विभाग में भर्ती हुई, अब क्रेडिट लेने के लिए होल्ड लगा हुआ है। कुछ लोग कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री है इसीलिए नियुक्ति पत्र, कुछ लोग कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव सरकार में है इसलिए, और अब बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि हम लोग तो पहले ही से सब कुछ कर रहे हैं।
नहीं नहीं, आप इस बात को जानिए कि दो लाख अड़तीस हजार शिक्षकों की बहाली वैकेंसी पहले ही निकाली जा चुकी थी एनडीए के समय में। मुख्यमंत्री तो ऑब्वियसली मान, मानवर nitishkumar जी ही थे उस समय, एनडीए भारतीय जनता पार्टी सरकार में थी। हम लोग एक लक्ष्य लेकर चल रहे थे 19 लाख रोजगार का, जिसमें नौकरी भी 7-8 लाख 10 लाख नौकरी, सरकारी नौकरी और बाकी रोजगार सृजन में हम लोग लगे हुए थे। लगभग 4 लाख नए रोजगार सृजन भी किया हम लोगों ने कम समय में कोविड काल के बावजूद। तो ये सब काम में हम लोग लगे हुए थे। उसी समय 2,38,000, अ, शिक्षकों की बहाली की वैकेंसी आई थी, बड़े पैमाने पर एएनएम जीएनएम की वैकेंसी आई थी। ये सब जो वैकेंसी है, जब सरकार बदलने की बात आई तो उसमें आधा अधूरा बहाली करने के बाद कुछ को रोक करके बाद में उसको बहाली करने के बाद ये दिखा रहे कि हम बहाली किए। अब बता दे सरकार की नई वैकेंसी क्या, किसको बहाल कर रहे हैं और कब तक कर रहे हैं, ये सरकार स्पष्ट करे।
तो आपने सुना क्या कुछ कहते नजर आ रहे थे jiveshmishra, और उन्होंने साफ तौर पर यह भी कह दिया कि जो भी बीपीएससी के, अ, थ्रू जो भी शिक्षा, अ, नियुक्ति हुई है वो एनडीए के समय में ही वो वैकेंसी निकाली गई थी, जो कि बस अब nitishkumar वो दिखावे के लिए कर रहे हैं। nitishkumar खुद से कोई भी पहल नहीं करते, उनकी सरकार बस भगवान भरोसे चल रही है। तो ठीक उसी प्रकार जो शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव हैं kk pathak, वो भी भगवान भरोसे ही चल रहे हैं, ना कि वो बच्चों की सुविधाओं की जानकारी है उन्हें और ना ही बच्चों की बुनियादी जो सुविधा है, जो बेसिक सुविधा है, उस पर भी उनकी ध्यान नहीं जाती। तो क्या कुछ कहते नजर आए बिहार सरकार के पूर्व मंत्री jiveshmishra, ये मैंने आपको सुनाया। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आसपास से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए आप बने रहें citypostlive के साथ, और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।